एक को लिखना है राइट साइड पे लाइन बेंड रखनी है और दूसरी लाइन लेफ्ट साइड पे बेंड रखनी है दोनों को एक ही जैसे बेंड रखना है A, B के लिए सीधी लाइन टॉप त्री लाइन में और लाइन के उपर पैंसल को चलाते हुए B को राउंड करके कम्प्लीट करना है C, D के लिए सीधी लाइन और लाइन पर थोड़े दिर चलाने के बाद इसको राउंड करना है E, E की तुमाँ लाइन एक जैसी रखनी है सेंटर वाली को छोटा नहीं करना F, G, C बिनाना है C को लाइन नबर टू के साथ टैच करके G को कम्प्लीट करना है H के लिए दो सीधी लाइन और उनको अपस में एक लाइन के साथ मिला देना है H को कम्प्लीट कर देना है आई आई दो तरह का है आगे जे जेन टॉप थी लाइन पे आएगा के भी टॉप थी लाइन पे L तमाम लाइन्स को सीधा बिलकुल सीधा रखना है जुकी हुई ना हो, बैंड ना हो M के लिए पहले साइड वाइन लगानी है दोना फिर M को कंप्लीट करना है M की भी पहले साइड वाइन लगानी है फिर M को कंप्लीट करना है पहले P बनाना है फिर R बना देना है V की दोनों लाइन बैंड रखनी है W की भी दो V डाल देना है कि भी पहले साइड वाइन लगानी है कि भी दो गजयो दो पहले प्रणनाल करेंग!!